दोस्तों, आज हम ऐसी एक्ट्रेस के बारे में आपको बताएँगे जिसके बारे में सुनकर आपके होश उड़ जाएँगे, जिन्होंने बॉलीवुड में नाम और पैसा कमाने के लिए अपने जिस्म को इस हद तक बेच दिया।
या
Jacqueline Fernandes, जिन्होंने नाम और पैसा के लिए दूसरों की गर्मी को बुझाया और बन गई सुपर स्टार।
चार
इन्होंने कई लोगों के साथ रिलेशन बनाकर फ़िल्मों में जगह पाई है।
तो
आज के इस वीडियो में हम आपको Jacqueline Fernandes की वो काली सच्चाई बताने जा रहे हैं, जिसे जानकर आप भी दंग रह जाएँगे।
ये
ग्यारह अगस्त उन्नीस सौ पचासी को श्रीलंका के कोलंबो में जन्मी Jacqueline Fernandes आज के समय में किसी पहचान की मोहताज नहीं है।
है।
इन्होंने बेहतरीन फ़िल्मों सहित शानदार म्यूज़िक एल्बम में काम करके करोड़ों लोगों का दिल जीता है।
शायद
शायद बहुत कम ही लोग जानते होंगे कि जैकलिन का पहला बॉयफ्रेंड एक प्रिंस था।
था।
करियर के शुरुआती दिनों में अरब देश बहरीन के प्रिंस हसन बिन राशिद अल खलीफा को डेट करती थी।
थी।
2008 में जैकलिन अपने किसी एल्बम के लिए भारत आई थी और यहाँ उसने अलाउद्दीन फ़िल्म के लिए ऑडिशन दिया था और वो सिलेक्ट भी हुई थी।
थी।
लेकिन इस फ़िल्म के दौरान रितेश देशमुख पर डोरे डालने लगी थी ताकि रितेश आगे उनको काम दे सके और हुआ भी वैसा ही।
आई।
आगे रितेश जैकलिन के हुस्न के जाल में फंस गए और रितेश ने जैकलिन की सिफारिश आने वाली फ़िल्मों के लिए भी कर डाली। फ़िल्म का नाम है जाने कहाँ से आई। इस फ़िल्म में जैकलिन ऐसी भूमिका निभाती है जो ग्रह से प्यार की तलाश में पृथ्वी पर आई थी।
है।
जैकलिन ने वो भूमिका इतनी गंदी तरह से निभाई कि फ़िल्म फ्लॉप हो गई।
जैक
जैकलिन अब समझ गई थी कि उनका फिल्मी करियर नहीं चल रहा है, इसलिए साजिद खान को उसने अपने प्रेम जाल में फंसाया और उनके साथ रिलेशन भी बनाई ताकि फ़िल्म इंडस्ट्री में वो अपना पैर जमा सके।
या के
ज़ाहिर सी बात है, साजिद खान बड़े फ़िल्म डायरेक्टर में से एक है।
है।
साजिद खान से दोस्ती और प्यार का परिणाम ये हुआ कि जैकलिन को महेश भट्ट की एक फ़िल्म मिल गई। फ़िल्म का नाम था मर्डर टू। ये मूवी जैकलिन की पहली सफल मूवी गिनी जाती है।
ये है।
इसके साथ ही साजिद खान जैकलिन के साथ रोज रातें रंगीन करता था और जैकलिन को फ़िल्म में लीड रोल दिया करता था।
था।
यही साजिद खान जैकलिन पर शादी के लिए ज़्यादा दबाव डालता था, जबकि जैकलिन उसी समय बिना शादी के ही कई लोगों के साथ रातें रंगीन करके अपना किस्मत चमकाना चाहती थी। और उसी समय जैकलिन की एक शर्त थी कि जब तक वो बॉलीवुड इंडस्ट्री में टॉप की एक्ट्रेस नहीं बन जाती तब तक वो शादी नहीं करेंगी।
थी। साजिद
साजिद खान ने जैकलिन को किसी भी फ़िल्म में बोल्ड सीन, किसिंग सीन देने से मना कर दिया था और धीरे धीरे दोनों के रिश्ते में दिक्कतें आने लगी और ये रिश्ता एक दिन खत्म हो गया।
और
जैकलिन का नाम सिद्धार्थ मल्होत्रा से भी जुड़ चुका है। फ़िल्म ए जेंटलमैन की शूटिंग के दौरान दोनों की नजदीकियां काफ़ी सुर्खियों में थी। यहाँ तक कि आलिया भट्ट और सिद्धार्थ मल्होत्रा के ब्रेकअप की वजह भी जैकलिन को ही माना जाता है।
है।
हालाँकि इन दोनों ने इस पर कभी खुलकर बात नहीं की और जैकलिन का नाम सलमान खान के साथ भी जुड़ा है।
और।
2014 में सलमान ने उन्हें अपनी फ़िल्म किक में कास्ट किया था, तभी से ये चर्चा शुरू हुई।